हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू मैई चैनल आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ अगर आपके बच्चे के एक्जाम अभी फिनेश हुए है तो वो किस तरह से अपना टाइम स्पेंड करें क्योंकि इस समय का ये समय ऐसा होता है कि एक्जाम खतम होने के अच्छा बोर्यत फिल करने लगता है तो आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए यही सब लेकर आई हूँ कि किस तरह इस खाली समय को यूज किया जाए जिससे आपके बच्चे का माइंड बूस्ट अब हो सके और उस साथ साथ उसका एंटरेंडमेंट भी होता रहे उसक कुछ नए चीज़ भी सीख पाए तो आए शुरू करते हैं इस वीडियो को तो सबसे पहले यहाँ पर बात आती है रीडिंग की आप जब इस समय बच्चे का टाइम खाली होता है तो इस समय बच्चे को आप रीडिंग करने के लिए उसके कोर्स की कोई बुक हिंदी की या इंगलिश की रीडिंग करने के दीजे दूसरी चीज़ आती है प्रैक्टिस डेली कराईए बच्चे को जिससे आपकी अगर बच्चे की राइटिंग में कोई प्रॉबलम है तो वो साफ हो जाएगी राइटिंग उसकी साफ कराने के कोशिश कीजिए और थर्ड चीज है डिक्टेशन डिक्टेशन आप डेली बच्चे को एक पेस बोलिए चौती चीज आती है मैट्स की मैट्स में आप बच्चे को कोई सम्स है जो उसके पुराने हो चुके हैं उसके लिए आप एक एक दो दो करके दे सकते हैं जिससे उसको पुराना भी रिवाइज हो जाए या आपको लगता है आगे का चैप्टर थोड़ा सा इजी है आपके चैप्टर भी आप बच्चे को अपनी आप समझा सकते हैं जिससे वो नेक्स जब वो क्लास में जाएगा जब उसकी मैम या सर उसको समझाएंगे तो उससे पहले ही उससे समझ में आ जाएगा इसके साथ साथ आप मैट्स में उसको टेविल भी करा सकते हैं तो ये सारी हैं और उसके लिए आपको खुद इंवाल्व होना पड़ेगा बच्चे के साथ यह नहीं है कि आपने बच्चे को दे दिया लो अपने आप खेल लो आप जब तक आप खुद इंवाल्व अब खाली समय है तो बच्चे का टाइम एक निर्धारित कर दीजे कि इतने देर तक आपको इंडोर गेम्स खेलने हैं तो चाहे उसमें लूटो हुआ चैस हुआ कैरम हुआ यूनो कार्ड्स होते हैं वो खिलवाई आप बच्चे को मेरी प्रिविएस वीडियों आप दे सकते है कि यूनो कार्ड्स हम किस तरह से बच्चे को खिला सकते हैं इसे वी बच्चे को एक सीख मिलती है और आप इस तरह से अपने बच्चे को इंडोर गेम्स में एक्टिविटी में आप पार्टिसिपेट करवा सकते हैं आजकल के जनरेशन में मोबाइल या टीवी या लैपटॉप बहुत ही कॉमन चीज हो गई है जो हर घर में यूज की जाती है और इसको भी बच्चे बहुत अच्छी तरह यूज करते हैं तो अगर आपके बच्चा भी मोबाइल लैपटॉप या टीवी देखने का ज्यादा शौकीन है तो उसके लिए भी एक टाइम आप निश्चित कर दीजे कि आदा घंटा या एक घंटा आपके बच्चे को डेली मोबाइल या टीवी या लैपटॉप देखने को मिलेगा तो अच्की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी प्लीज इसे लाइक करना ना भूलें कमेंट करके मुझे जरूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स फॉर वाचिंग